हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ रिपेयर GURUji. दोस्तों यहाँ पे इस टायर को अगर आप देखेंगे तो ये अभी चलने लायक था, इसमें अभी थ्रेड्स बचा हुआ था, बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये फट गया इस तरह से। ये देखिए यहाँ फटा है, फिर यहाँ पे फटा है। अब आप कहेंगे कि ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है या टायर घटिया था। इधर भी अगर आप देखेंगे तो जगह जगह से ये फट गया है। तो आप कहेंगे कि गलती कंपनी की हो सकती है, ये प्रोडक्ट सही नहीं था, बट दोस्तों ये प्रोडक्ट बिल्कुल ही सही था। प्रॉब्लम था जो इसे यूज़ कर रहा था। अगर आप अपने टायर का प्रेशर सही नहीं रखेंगे तो ये इस तरह से प्रॉब्लम आता है। और पहले जो ट्यूब वाला आता था तो उसमें अगर थोड़ा भी डैमेज हुआ तो आपको पता नहीं चलता था, बट यहाँ पे जो ट्यूबलेस है, थोड़ा भी अगर आप प्रेशर कम रखेंगे और थोड़ा भी क्रैक आएगा तो आपका जो टायर का प्रेशर है वो रिड्यूस होना शुरू होता है और फिर आपका प्रॉब्लम बढ़ते चला जाएगा। और यहाँ पे देखिए इस टायर में ये ट्यूबलेस है, एक्चुअली ये ट्यूबलेस टाइप है। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ट्यूबलेस, और इसमें भी यही प्रॉब्लम आया होगा। तो जो इसका यूज़र होगा वो इसमें ट्यूब डाल करके फिर काम चलाना स्टार्ट किया। तो दोस्तों अगर आपके पास भी अगर कोई भी टायर हो, ट्यूब हो या ट्यूबलेस हो, खासकर जो ट्यूबलेस होता है उसमें प्रेशर आप मेंटेन करके रखिए, क्योंकि अगर प्रेशर मेंटेन नहीं करके रखिएगा तो साइड से फटेगा और एयर जो प्रेशर है वो लो होने का प्रॉब्लम स्टार्ट होगा। फिर आपको ट्यूब डलवाना पड़ेगा और वो भी कुछ दिन चलेगा और चलने के बाद कम्प्लीटली डैमेज हो जाएगा, यहाँ से बाहर ही निकल जाता है ये। और देखिए यहाँ पे I think कि जुगाड़ अंदर में बहुत सारा लगा होगा, तो यही है, इसका आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों टायर का जो कॉस्ट है बहुत ही ज़्यादा हाई हो गया है, तो मैं यही एक्सपेक्ट करूँगा कि आप लोग प्रेशर सही रखिए और मैक्सिमम डिस्टेंस आप इसे कवर कीजिए, माइल, माइलेज मैक्सिमम एक्सट्रैक्ट कीजिए। और प्रेशर कम रहने से माइलेज पे भी प्रॉब्लम आता है, तो दोनों में लॉस ही है। तो दोस्तों प्लीज़ लाइक किए, अपने दोस्तों में शेयर किए, चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।